shaitan Papu की कहानी।
एक।
बार एक बुजुर्ग आदमी ने देखा कि पप्पू घर के दरवाजे पर लगी घंटी बजाने की कोशिश कर रहा होता, परंतु उसका हाथ घंटी तक नहीं पहुंच पा रहा होता है। ये देख बुजुर्ग आदमी पप्पू के पास गया और उससे पूछा, क्या हुआ बेटा? पप्पू, कुछ नहीं, मुझे ये घंटी बजानी है पर मेरा हाथ नहीं पहुंच रहा, तो क्या आप मेरे लिए ये घंटी बजा देंगे? ये सुन बूढ़ा आदमी तुरंत हाँ कर देता है और घंटी बजा देता है। और घंटी बजाने के बाद पप्पू से पूछता है, और बताओ बेटा, क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ और कर सकता हूँ? ये सुन पप्पू बोला, हाँ, अब मेरे साथ भाग बूढ़े, वरना तू भी पिटेगा अगर मकान का मालिक बाहर आ गया तो।